हेलो दोस्तों दोस्तों म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कैसे करना है ये तो अभी तक सबको आइडिया लग ही चुका होगा। एसआईपी के थ्रू आपको इन्वेस्ट करना है, लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करना है और आपके फाइनेंशियल गोल के पास पहुंचकर आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है। लेकिन आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आपको क्या स्ट्रेटजीज फॉलो करनी है इस 10-15 साल की अपनी जर्नी में, ताकि एट दी एंड आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा हो और आपका टैक्स भी कम जाए। तो दोस्तों सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात आती है वो ये आती है कि आप किसी भी फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपको डायरेक्ट प्लान ही चूज़ करना है, आपको रेगुलर प्लान चूज़ नहीं करना है। चाहे आपका बैंकर, आपका एजेंट आपको कितना ही बोले, आपको रेगुलर प्लान में नहीं जाना है, क्योंकि आपका उससे लॉस है। 10-15 साल में अगर आप देखते हैं आपका 3-4 लाख 5 लाख रुपए तक का प्रॉफिट का लॉस हो सकता है। तो आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि सिर्फ आपको डायरेक्ट प्लान में ही इन्वेस्ट करना है। दूसरी बात जो आती है वो ये आती है कि आपने 10-15 साल के लिए इन्वेस्टमेंट तो किया है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जो mutual funds आपने शुरू में चूज़ किए हैं वो 10-15 साल तक आपको अच्छी रिटर्न बनाकर देंगे। तो आपको अपने म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो को रेगुलर इंटरवल्स में रिव्यू करते रहना है। रेगुलर इंटरवल्स एक साल डेढ़ साल का आपको रखना है टाइम जिसमें आपको रिव्यू करना है। उसमें आपको रिव्यू क्या-क्या चीज़ें करनी है, सबसे पहले आपको देखना है कि वो जो म्यूचुअल फंड है वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स को क्या रेगुलरली बीट कर पा रहा है। अगर वो एक साल तक छः महीने तक बीट नहीं कर पाया तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर वो डेढ़ दो साल तक भी बीट नहीं कर पा रहा है अपने बेंचमार्क इंडेक्स को, तो ये आपको लगता है मुझे प्रॉफिट बुक करने का टाइम आ गया है। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखने वाली बात यह है कि बेंचमार्क इंडेक्स जो होते हैं उसमें आप पैसिवली भी इन्वेस्ट करके बेंचमार्क इंडेक्स जितनी रिटर्न तो कमा ही सकते हो, तो वो तो एक मिनिमम आपके लिए पैसा हो गया जो आप कमा ही सकते हो इक्विटी में। तो अगर कोई फंड आपको बेंचमार्क की भी रिटर्न नहीं दे पा रहा है तो आपको उससे निकल जाना ही बेटर है, लेकिन आपको उसको टाइम देना पड़ेगा। डेढ़ दो साल का टाइम आपको कम से कम अपने म्यूचुअल फंड को देना होगा। दूसरी चीज़ आपको ये भी याद रखनी है कि जो भी एक्टिव म्यूचुअल फंड होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं फंड मैनेजर्स पे। तो अगर आपके म्यूचुअल फंड का फंड मैनेजर चेंज हो जाता है तो उसकी इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी भी चेंज हो सकती है और बहुत सारे चेंजेस उस म्यूचुअल फंड में हो सकते हैं। तो आपको ये भी चीज़ पे ट्रैक रखना है कि अगर आपके म्यूचुअल फंड का मैनेजर चेंज हो जाते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि वो आगे क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं, उसकी टर्नओवर रेशियो अब कैसी चल रही है, वो किन कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा है और वो आपके प्रोफाइल को सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आपको ये भी चीज़ रिव्यू करते हुए देखनी है। और तीसरी चीज़ आपको ये भी देखनी है कि क्या आपके जो 5-6 म्यूचुअल फंड जो आपने चूज़ किए हैं, जब आपने चूज़ किए थे तो उनमें ओवरलैपिंग नहीं थी ज़्यादा, पर ये हो सकता है over the period of times उनकी स्ट्रेटेजीज चेंज हो जाए और उसमें ओवरलैपिंग ज़्यादा होने लग जाए। तो आपको वो चीज़ देखकर अपने म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना एक टाइम के बाद ज़रूरी हो जाता है। और उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो ये भी होती है कि एक इन्वेस्टर का जो रिस्क प्रोफाइल है वो over the period of twenty thirty years change हो सकता है। मान लीजिए आज आप थर्टी ईयर ओल्ड हैं तो हो सकता है आप वेरी हाई रिस्क लेने को तैयार हैं, लेकिन हो सकता है आप जब फिफ्टी साल के हों तो आपका जो रिस्क प्रोफाइल है वो धीरे धीरे कम हो गया होगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है और अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से भी अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करते चलना है। तो मान लीजिए as a thirty year old आपने स्मॉल कैप में ज़्यादा एलोकेशन रखी थी, लेकिन as a fifty year old आपको धीरे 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 अपनी जो स्मॉल कैप फंड्स की एलोकेशन है उनको चेंज करके लार्ज कैप में या डेट में चेंज करके डालना होगा, ताकि आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से आपका पोर्टफोलियो भी धीरे धीरे चेंज हो जाए। और सबसे ज़रूरी बात दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं आपको करना कि अगर आप 20 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप 20 साल बाद पहली बार जाकर प्रॉफिट बुक करेंगे। इसके दो रीज़न हैं दोस्तों। पहला रीज़न ये है कि टाइम टू टाइम मार्केट इतने हाई लेवल्स पे चली जाती है कि आपको पूरा पूरा मौका मिलता है उसमें से निकलने का, अपना पार्टली प्रॉफिट बुक करने का। तो आपको वो मौके छोड़ने नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें आपका टैक्सेशन का भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। आपको पता होगा इक्विटी म्यूचुअल फंड में एक लाख रुपये तक का प्रॉफिट हर साल एग्जेम्प्ट होता है और उसके ऊपर का जो प्रॉफिट है वो दस परसेंट देना पड़ता है अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इक्विटी को रखते हैं। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है, अगर आप बीस साल बाद अपना सारा प्रॉफिट एक साथ निकालेंगे तो आपको उस पर बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ जाएगा। तो आपको रेगुलरली एक दो साल के इंटरवल में अपना प्रॉफिट बुक करना है ताकि वो एक लाख रुपए तक की जो आपकी लिमिट है वो आप एग्जॉस्ट कर सको हर साल, और जब एंड में आपको टैक्स देना पड़े तो बहुत ही कम अमाउंट पे आपको टैक्स देना पड़े। और साथ में आपको अपने स्पाउस के नाम पे भी इक्विटी म्यूचुअल फंड शुरू करने चाहिए ताकि उसमें से आपका थोड़ा पार्टली जो प्रॉफिट है वो स्पाउस के नाम पे आए और आपकी जो पर एनम की एज अ फैमिली जो पर एनम की आपकी लिमिट है एग्जेम्पशन की वो दो लाख रुपए की हो जाएगी। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको म्यूचुअल फंड से पूरी तरह कभी भी बाहर नहीं आना है, क्योंकि दोस्तों एक पुराने से हम बोलते आते हैं कि जब nifty का जो पीई है वो पच्चीस तक चला जाता है तो आपको प्रॉफिट अपना बुक कर लेना चाहिए। लेकिन ये स्ट्रेटेजी जिन्होंने दो हज़ार बीस में फॉलो की उन्होंने nifty की बीस पच्चीस परसेंट की यानी कि चालीस परसेंट तक की भी रैली को मिस कर दिया, क्योंकि ये किसी को नहीं पता कि nifty कहाँ तक जाएगा ऊपर और कब गिरना शुरू होगा। तो आपको जो प्रॉफिट भी बुक करना है वो पार्टली आप प्रॉफिट बुक करें, अपने पास वो पैसा लमसम में रखें और जैसे ही nifty तीन चार पॉइंट भी गिरता है, तीन चार परसेंट भी गिरता है तो आप उसको री इन्वेस्ट कर दें। इससे आपका प्रॉफिट जो है वो दोबारा से री इन्वेस्ट हो जाएगा और जो आपका कंपाउंडिंग का इफेक्ट है उस पर असर नहीं आएगा। ये चीज़ों पर दोस्तों अगर आप ये छोटी छोटी चीज़ों पर आप ध्यान रखेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट अच्छा होगा, ज़्यादा प्रॉफिट होगा जो आप नॉर्मली इन्वेस्ट करेंगे। आपका टैक्स भी इससे ज़्यादा बचेगा और आपका जो प्रॉफिट है वो भी कंपेरेटिवली बढ़ जाएगा, क्योंकि मार्केट हर टाइम पे, जब मार्केट बारह चार सौ पे गई थी तब सबको पता था कि अब मार्केट गिरेगी, लेकिन किसी को ये नहीं पता था कि बारह चार सौ से गिरेगी या तेरह हज़ार पे जाके गिरेगी। वैसे ही हाल अभी भी है, जब मार्केट ने पंद्रह हज़ार क्रॉस किया था तो हर किसी को पता था कि मार्केट अब गिरेगी, लेकिन आज भी किसी को नहीं पता कि पंद्रह सात सौ पे जाके गिरना शुरू होगी ये या सोलह पे जाके गिरेगी। लेकिन ऐसे ही मौके होते हैं जब आप अपना पार्टली प्रॉफिट बुक कर लें आपका इनकम टैक्स का भी फ़ायदा होगा और साथ में आपको मौका भी मिलेगा जब दो चार परसेंट nifty गिरे तो आप वो पैसा लमसम में दोबारा री इन्वेस्ट कर सकें। आपको ये थोड़े थोड़े छोटे छोटे रिस्क mutual funds में लेने होंगे ताकि आप प्रॉफिट अपना इंक्रीज़ कर सकें। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि इस वीडियो से आपको थोड़ा एक ज़्यादा क्लैरिटी मिला होगा, थोड़ा आप रिस्क अपना बढ़ा सकते हैं और आप इससे अपना प्रॉफिट और टैक्स बचा सकते हैं। मेरी तरफ से दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।